नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की सुर्खियाँ। भारतीय सेना ने मंगाई तिहत्तर हजार और Sig seven one six assault rifle. Sig Sauer company के सीईओ रॉन कोहेन ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी ने हमें दोबारा यह बंदूक भेजने का ऑर्डर दिया है। यह हमारे लिए गर्व की बात है। यह डिलीवरी देने के बाद भारतीय सेना के पास एक दशमलव पैंतालीस लाख से ज़्यादा सिक्स और सेवन वन सिक्स असॉल्ट राइफल्स हो जाएंगी। इस राइफल के शामिल होने से इंसास राइफलों को हटा सकेंगे, क्योंकि उसमें पाँच दशमलव छप्पन इंटू फोर्टी पैंतालीस एम एम की गोलियां लगती थी। इस गन में सात दशमलव बासठ इंटू इक्यावन एम एम की गोलियां लगती हैं। ये ज़्यादातर ताकतवर गोलियां होती हैं। सिक्स सेवन वन सिक्स अमेरिका और स्विट्ज़रलैंड में बनती है। यह ऑटोमेटिक असॉल्ट राइफल है। इसकी रेंज लंबी है, सटीकता सौ फीसदी है। इसकी मदद से स्नाइपर हमला भी किया जा सकता है। राइफल की कुल लंबाई चौंतीस दशमलव उनतालीस इंच है। इसकी बैरल यानी नली की लंबाई पंद्रह दशमलव अट्ठानवे इंच है। इसका कुल वजन तीन दशमलव अट्ठावन किलोग्राम होता है। अगला, क्या पुतिन के सीधे अटैक से कीव को बचा पाएंगे जेलेंस्की? जवाब है नहीं। यह फिर थोड़ी बहुत कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि यूक्रेन ने सारातोव की रिहायशी इमारत पर नौ ग्यारह जैसा ड्रोन हमला किया। पुतिन पुतिन भड़क गए। उन्होंने हथियारों का जखीरा खोल दिया। यूक्रेन पर 236 टारगेट सेट किए गए। रूस ने 236 हथियार दागे। दावा है कि इसमें 201 टारगेट्स पर सटीक निशाना लगा है। रूस ने 109 शाहिद आत्मघाती ड्रोन से हमला किया। निन्यानवे ड्रोन ने टारगेट को ध्वस्त किया। 115 क्रूज मिसाइल के H one zero one Kalibr और guided air missiles K H fifty nine oblique sixty nine मिसाइलें दागी गईं। इन मिसाइलों ने भी 99 टारगेट्स को उड़ाया। तीन हाइपरसोनिक किंजल मिसाइल दागी गई, जिससे जिसमें से एक ने सटीकता से टारगेट को बर्बाद किया। अगला, चीन ने बलूचिस्तान में हुए आतंकी हमले पर किया रिएक्शन। चीन ने पाकिस्तान के अशांत बलूचिस्तान प्रांत में हुए आतंकवादी हमलों की मंगलवार को कड़ी निंदा की है। चीन ने इस दौरान कहा कि वह पाकिस्तान के आतंकवाद रोधी अभियान का समर्थन करना जारी रखेगा। पाकिस्तान में हुए इन आतंकवादी हमलों में सैंतालीस लोग मारे गए थे। बलूच बंद बंदूकधारियों की ओर से किए गए हमलों की निंदा करते हुए चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता लिन जियान ने दैनिक प्रेस वार्ता में कहा कि चीन सख्ती के साथ आतंकवाद के सभी स्वरूप का विरोध करता है। अगला, चीन की इस हरकत पर जापान को तैनात करने पड़े लड़ाकू विमान। मुख्य कैबिनेट सचिव योशिमासा हयाशी ने कहा कि एक चीनी वाई नाइन टोही विमान सोमवार को कुछ देर के लिए जापान के दक्षिण पश्चिमी हवाई क्षेत्र में घुसा, जिससे उसकी सेना को लड़ाकू विमानों को तैनात करने के लिए मजबूर होना पड़ा। उन्होंने कहा कि यह गलती, यह पहली बार था कि जब जापान के आत्मरक्षा बल ने अपने हवाई क्षेत्र में किसी चीनी सैन्य विमान का पता लगाया है। जापान का आरोप है कि चीन लगातार समुद्री सीमा में उकसावे की कार्रवाई कर रहा है। अगला, बुर्किना फासो में अल-कायदा के आतंकियों ने मचाया कत्लेआम। मध्य बुर्किना फासो के एक गाँव में अल-कायदा से जुड़े आतंकवादियों ने हमला किया था। आतंकियों के इस हमले में कम से कम 100 ग्रामीणों और सैनिकों की मौत हो गई। एक विशेषज्ञ ने हमले से जुड़े वीडियो की गहन जाँच के बाद यह जानकारी दी है। इस हमले को संघर्षग्रस्त बुर्किना फासो में इस वर्ष हुए सबसे घातक हमलों में से एक बताया जा रहा है। सुरक्षा थिंक टैंक सोफान सेंटर के वरिष्ठ अनुसंधान फेलो वसीम नस्र ने बताया कि राजधानी ओगाडोगू से 80 किलोमीटर दूर बारसा लोगो कम्फ्यून के ग्रामीण सुरक्षा चौकियों और गाँवों की रक्षा के लिए बनाई जा रही खाइयों की खुदाई के काम में सुरक्षा बलों की मदद कर रहे थे। अगला, रात में बाइडेन से बात, सुबह पुतिन को मिलाया फोन। क्या भारत एक मध्यस्थ बनकर उभर रहा है? मोदी के भारत लौटते ही अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने तुरंत फोन मिला दिया। पीएम मोदी से कुछ क्या पूछा, क्या बात हुई? जैसे ही यह खबर सामने आई कि बाइडेन मोदी में कुछ बात हुई है, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और पीएम मोदी के बीच बातचीत की खबर सामने आ गई। ऐसे में ये सवाल वाजिब है कि क्या यूक्रेन संकट का हल भारत निकालेगा? पीएम मोदी पहले ही कह चुके हैं कि बातचीत और कूटनीति के जरिए ही यूक्रेन संकट का हल निकाला जा सकता है। युद्ध किसी संकट का समाधान नहीं है। मोदी, बाइडेन, जेलेंस्की और अब पुतिन के बीच बातचीत से कुछ रास्ता निकलता नजर आ रहा है। पीएम मोदी और पुतिन के बीच बातचीत पर रूस के राष्ट्रपति कार्यालय क्रेमलिन की ओर से भी बयान जारी किया गया। इस बात की तो पुष्टि की गई, मोदी और राष्ट्रपति पुतिन के बीच फोन पर बातचीत हुई, लेकिन कोई भी जानकारी साझा नहीं की गई। धन्यवाद।